हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia G21 Android mobile phone में आप जो है लिफ्ट टू वेक सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं। और ये लिफ्ट टू वेक सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले का, डिस्प्ले पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद डिस्प्ले के इस पेज में आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लिफ्ट टू वेक का, ठीक है। लिफ्ट टू वेक इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको एक बटन दे रखा है, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है तो ये बटन ब्लैक कलर में ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपकी लिफ्ट टू वेक ये सेटिंग जो है डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑफ होगी इस तरीके से, ठीक है, स्क्रीन ऑफ होगी तो आपका मोबाइल फ़ोन कहीं पर भी रखा हुआ होगा। अगर आप अपने फ़ोन को सिर्फ उठाएंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो स्क्रीन है ना वो ऑटोमेटिक ऑन नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि ये सेटिंग जो है डिसेबल करने से पहले, ठीक है, ये setting lift to wake disable करने से पहले आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाती थी जब भी आप अपने फ़ोन को उठाते थे, ठीक है। तो अब आपने इस सेटिंग को जो है ऑफ कर दिया है, ठीक है, तो ये सेटिंग जो है फ़ोन को उठाने पर आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन नहीं होगी, ठीक है। तो ये सेटिंग इस तरीके से काम करेगी, ठीक है, ये सेटिंग ऑफ करने के बाद तो ये सेटिंग जो है इस तरीके से काम करती है लिफ्ट टू वेक डिसेबल करने के बाद। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को यानी कि लिफ्ट टू वेक सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सर्च सेटिंग, इसे सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है लिफ्ट टू वेक, जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है लिफ्ट टू वेक, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा लिफ्ट टू वेक का, ठीक है। इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या, आपका मोबाइल फ़ोन जो है आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में आपको लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का।